विशेस विशेस द्यान रखना है आपको अगर आप नियद धार्माव में पक्के हैं तो ओफर कीजिए सामने से ये सेवा हमें दीजिए हम तरह लिए से ठीक है ना? और उसमें फिर बाद जो अमारी देहने निमित हैं उनकी हा या ना का इंद्जार कीजिए अगर वो हाद हो ले तो जीज ना को ले तू भी सर्माथे क्योंकि ये गोंगुनी देहनों की हाद से बनता है आज मैं आप एक रियलिकी रता रही हूँ जिनके त्याग और कपस्या की कहानी भगवान की दाइनी में सोने के अक्सरों में लिखी जाएगी जिने आप ये सब्हेद वस्त्रदानी देखते हो ना ये बहुत सम्माण के बहुत रिस्पेक्ट के गादे ही इम बेसा क्या इम जेसी तपस्याग ना को किसी रेंगी है ना कोई कर सकता है जब फेनमे खाने की उमर की जब सजने सजानी की उमर की जब शोट शंदार की उमर की तब इन्योंने अपना सारा धर संसार प्याद लिया छोटी छोटी सी उमर में सारे रंग छोड़ कर केवर सप्थी जलंग को दानी कर लिया अपना धर संसार प्याद कर भगमान को अपना संसार बहा लिया एस ही हमारी गहन जो रोते हुए उनके पास आते हैं और हसते हुए जाते हैं जो भटकते हुए आते हैं और रहा लेकर जाते हैं जो प्रभु मिलन करा रही हैं जो उसके भिछडे लाल उसके मिला रही हैं एसी पजित्र बहनों के हातों से जिसका यादगार काम देनु है, जिसका यादगारानी पुर्णा है, उनके हातों से ये प्रभू परशाद बनता है। एक दूसरे से बात करते ही कि हमारे नसीब में छपन परकार के भोगतों हैं, प्रन्तु ये ब्रह्मा भोजन हमारे नसीब में नहीं हैं। तरस्ते हैं वो इसके लिए। वो केते काश, ये ब्रह्मा भोजन भी हमारे नसीब में होता है। प्रन्तु ये के वल आपके नसीब में हैं देलताओं के लिए। तो इब आपके लिए तारी तो बजा हमारे। आपके नसीब में हैं। अब ये जब भोग बनता है, भगवान को स्विकार कराया जाता है। उसकी प्रुपा दृष्टी तो तबी से बच्चनी शुरू अजाकी नमर में संकल पाता है की लगाना है। तबी से उसकी दृष्टी के पार प्रभण जाती है हम। अब उसकी दृष्टी कैसी होगी। बगवान के प्रिष्टी को क्या बोला गया है? कृपा बश्ष्टी इसमें के इवल प्रफा बभी होती है वो पढ़ी शुरू हो जाने के अब यह दिली पांच ब्राहमनों को पांच पढ़ीतों को फिलाने से गहे चारी उतर सकती है तो आज कैसे ब्राहमनों? बताएए मात कीजेगा मुझे में सब के लिए तो नहीं केर रही हूँ लेकिन हाँ कुछ ब्राहमनों के गरों में व्यस्टन प्रवेश हो चुके है ब्राहमन ब्राहमन नहीं लगे पीछे हम मा बेश्टर गए मा एक भाई लिला उसने का गेंजी हम वैश्टनव है मेरे किताजी कठावाचत थे प्रस्थ विदर के कठावाचते है अभी उसी नया मैं आता नशा बहुत था ज्यान की आया है कैता गेंजी वैश्टनव है पर दिया थे यह है कि एक जिन फाली है जाता जिस धिन हम आंजे से शिरुवातना करते हो और नॉंसे समाक्तीना करते हो दिए हमारे आंजा भी रोज़ बनता है नॉंसी रोज़ बनता है कष्मीर में वहां बताया कुछ कष्मीरी पंडित से हैं जो नॉंसे इसको खटे है लग श्यर्नी लगा अब यो पंडित में बचे नहीं वो थोड़े हैं पर एक पंडित भी बता रहा था कि हम तो ने खाते पर कुछ पंडिते से हैं जो शिवरात्री को शिवनी पर भी मास का भूग लगाते हैं तो ब्रावलों के धर में जो पठा रह चते हैं जो पंडित हैं जो ब्रावल हैं उनके जीवन में भी व्यस्म चले गए वो भी तांसिक हो गए तांसिकता चले गए उनकी लाइफ में अगर उनको फिलाने से ग्रहेचारी उतर सकती है तो आप के से ब्रावल हैं सोचके देखे विचार करके देखिए यहाँ एक बाबा की पखित कुमारी के रब एक तणिया ठड़ी हो जाए जादा निए अगे कितनी हैं तो वह सो सो ब्राहामों पे भारी पढ़ जाती हैं बाबा की एक पखित कुमारी एक पवित्र ब्रव्चारी कुमार ही, बैटे लिए कोई? कुमार बैटे लिए कोई? बहुत सारे बैटे लिए. अगर ये पवित्र कुमार मैदार में आ जाए, तो 700 700 ब्रहमनों पे भारी बढ़ जाता है एक बादा का कुमार. एक पुमार एक तरफ 700 ब्रहमन, एक पुमार को पिला तो मना? साथ सो ब्रहमन को पिला दिया. और उस्से धीज़ी बार आप सब द्रसी को रखे हो यांतर. जिस सुरती को हार कर, डर कर, दिशी मुनी हिमाल्य की तरफ चले लए, जंगलों की तरफ चले लए, बीवी को विवा बना करके, बच्चों माना करके. जिस सुरती को मैंने असंभा माल लिया, कि गर द्रस में पवित्र रहना असंभवी नहीं नामुकिन है. इस टेश लगा दिती उन्होंने असंभवी नहीं नामुकिन है. संसार की ये सबसे बड़ी चुनूती, ये आज सबने सुटार की है, इस सुरती को लगा रहे, एक में नहीं, दो में नहीं, दस में नहीं, सो में नहीं, हजार में नहीं. आज लाखों की अंदाज में हमारे पास ऐसे पपल है, ऐसे युगल है, जो इस चुनोटी को स्विकार किये हुए है, घर गरस में रहते हैं, आज में रहते हैं, लेकिन से गलब में रहते हैं, पीचर में रहते हैं, परंद को दाग लगने में रहते हैं, यह सबसे गड़ी हमारे पास पत्ची साल रवी दिन जाएगा, पचाश साठी मिल जाएगा, साठ ौड बेगारी मिल जाएगा, जिसने अपने जीवन को पड़़् किस्पर बना जिया है, एक साथ रेकर के, एक साथ रेकर के यह लिए तो तपस्या है उपर राने की हमारे जैसी तपस्या कोई नहीं कर सकता ना की है किसी ने तो इस देहे में रहे और देखे वहां इसे मुखत रहे यह कोई गम तपस्या है शरीद रहे के शरीद को भूजा कीच़ए रहे के दावर दोगे दे आजर रहे के शेक्षब लगे दे एसी कपस्या कोई गर्पे को दिखाए लेकिन आपने जी है आपने की है यह कपस्या अगर एसे पढ़ित्र दो ग्रसी मेतार में आते हैं दो पती-पत्री जिसने अपने जूवन को कमन स्कूल के समान पवित्र बना लिया कीच़वे है और तू कीच़वे नहीं दे रहा दो अगर मेतार में आ जाते हैं तो हजार रिशी बुनियों के भाली बढ़ जाते हैं बाबा के दो जूगल एक हजार रिशी बुनियों को खिलाया दो पवित्र युग्लों को खिनाया ब्राबर पुन्ये लगता है, ब्राबर पुन्ये लगता है, ब्राबर पुन्ये लगता है, पालीबत में जैन भाई हैं, वो बता रहे थे, कि हर साल, वो सेंटर के ग्रस्ती भाइडेनों को इन्वाइड करते हैं, जो ग्रस्त में रहे रह अभी बंदन करता है, सजाता है, सिंदार करता है, और अपने हाथ से वो शेहर का बड़ा सेथ, उन पवित्र युगलो को पूजता है, अपने हाथ से उन्हें बोज़त कराता है, अपने उतनी मानियता है पवित्र युगलो की, तो बगवान की शान है, और बगवान की उस किसी ने? तो अपने लिए के ताली बजा लो मातों होते हैं. अगर यहां खुद विश्णु खड़ा हो जाए आकर, तो वो बड़ी प्रावर से, बड़े समाद से कहता है, तुम ही तो मेरे बनसच हो. अगर वाज अग्दम पे साक्षाद कार कर आगे तो बड़े सर उन्ठादर के कहें, तुम ही तो मेरे फुत्र और फुत्री हो. जिने शिव बड़ी शान से कहता है, तुम ही तो मेरी समिकान हो. इतनी महणून आग्दम है. अब आखे से ब्रामने रखाईए, आखे मुख में, ऐसे पवित्र ब्रामनों के मुख में बस तरफ इतना है, वो तोप से जल्ले हो और आप मूख समिकान वगेंगें. बस कि तरह प्रत है. लेकिन ऐसे पवित्र महान आथमाओं के मुख में, ज जट्मां में उन महान आत्म्हों जो धुंहएळु काम करती है वो चमतकार करती है रहनी काम करती है फिर इसकी आहास मंनते हैं इसपे शीरहास चमतकार बता है हि युदक है न? कैसे परहमन वर लगाती है वर दोयाती ब्राह्मन पर पता हiała ईससे है पर आप जो आक कोई भाई खराता लो? जी, आप बित्ल पक्के किते साथ से हो? इदर आज़ा ज़ा यांदे आज़ा देख लो, पक्के हो पक्के हो महाज़ा आपसे प्रश्न बुच्वुमी में सब्के सांदे आप मेरे को ली जाज़े में मैं आज़ा से पहली पानी दीओ अभी अभी राइट? आपकी जेल में भाईजी पाज़े जाज़े है आप अपनी शहर से दूर कही जंगल में पसके है तीजिन होने बटक रहे हो आपके पेटने तीजिन से अनुनी गया है भूप के मारे अप्राण इकलने इन वाले हैं ऐसी स्थिती हो वही है आप वोजन को ढूंते जा रहे हो तहने तो कुछ मिले, नहीं तो कुछ मिले नहीं तो कुछ मिले चलते चलते आप पहार किसी गउन के कौने में कहुँचे महां अपने देखा कि कि आज के पकोड़े जर्म जर्म बन गए है जेड में 5,000 रुपे हैं पेट में धूप नी लगी है फिर दूसरी जर्ब देखा कि मुट्गे की टांग करी जा रही है क्या करोगे आप? कितको लिमानदारी से बताईए का क्या करोगे? क्योंकि आपके प्रांग जर्म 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 नहीं चोड सकते हैं आपके द्रामों में नहीं हैं अभी आपको बहुत उशारफ दनी मी ज़ूनत है क्योंकि भगवान में निश्चे नहीं भगवान में चाहा तु मेरी डगर पर चलके देख मैं धर्ती पार दूगा आस्मानी चेतोंगा पर तुझे भुका रहे नहीं होगा, तुझे आरस बिश्वास करठे कोगे, तुझे पर गश्वास करठे कोगे, नेकिल गद्वाल पर बिश्वास नहीं है, नहीं है। इसी विश्वास की जरूरत है और यही विश्वास चमत्तार करते हैं दूसरी बात भावना कैसी हो जैसी हमारे बाबा की एक माता बुड़ी उसने अपने गहर में पपीते का पेड़ब होया बहुत सारे सेवा केंडर नहीं कि गिने चुने कोई कोई सेवा केंडर थे पपीते का पेड़ब होया उसने सम्तल्क किया कि इसका पहला फल मेरे बाबा को अपने हाथों से खिला रहे लिए कभी आहारे मंदी भी लिचावराता है ये भी सीजन का जो पहला फल आता है हम इसको ओपर करें सबसे पहले और ये लिए गैरेंटी है कि आपके पास सब कुछ खतम हो जाएगा लेकिन जो पल आपने सीजन का सबसे पहले श्रदर से बगवान को उफर कर दिया वो खतर नहीं होगा इतनी वरतत करेंगा कि आप हैरान हो जाओगे हम जो पढ़ते थे मैं और हमारे सक्षी थी हम कॉलिज में जब जाते थे तो रिक्षा हमने तरही छोड़ थी पैदल जाते थे पैसा बचाते थे बंदारी के लिए ऑश्वन के लिए गुदवार की शाम का नियद था मालकित जाकर चुप चुनकर बढ़िया बढ़िया प्रूत लेके आना जो बढ़िया से बढ़िया फर्स क्लास कर शन होते थे मौले के आते करिए सारी पिलसिया चला, इसी ही जनम में, जो गविश्य के लिए जमा हुआ वो तो हुआ, लेकि इसी ही जनम में, आज मैं आपको बताती हूँ आप जाएए, मेरे उनपे जाएए, भाईजी के उनपे जाएए, इतने फल, इतने फलाते हैं, कि हम दोनों हाथों से बाढ़न तो भी वो कटम नहीं होते हैं। इतने कणायी। तेश विदेश से, तेविया बर्वते, यहां से, वहां से, इधर से, उदर से खुब बाते हैं, तो भी कटम नहीं। यह है इसका लिगन। जो पड़िश्य में जमा हुआ, वो तो हुआ। लेकिब वर्टमाद मेरी भरपूर है. वर्टमाद मेरी कमी नहीन है. क्योंकि वो भूखा के वन बावनाओं का आ है और भाणादी के वन बावना का देता है. काम कादिने का दिखादे का स्वार्ण का भारा नहीं देता. तो बात क्या दरेख है कि माता ने पेर बोया संकल्पतिया पहना ही पल बाबा को स्विकार कराओं के वने हादों से बड़ी भावना वाली माता आखिमों दिन आया जब पेर पल धाई की लोगा पुपिता है फुल साई इत्रा मता आता पकाता आता अच्छा माता ने अकबार में लंपेता और प्रेन में रह ली स्कीदा आखो पोजी सुभई सुभई जब पोजी तो बाबा वेट पर रहे है बड़े प्रेम से कहा बाबा ये पपीता आपके लिए लाई है बड़ी श्रक्ता से बड़ी भावन से लाई है जिस दिन बोया था पेर उसी दिन संतल्प कर लिया था अपने हाथों से बाबा को हिना लोगी तो बाबा बड़े हैरान होगे बच्ची की दूर से तो पपीता लेकर आई आज आज चलो बाबा की कमरे में चलो दोनों चले गए चाकु ठाली आगे माता भाव विभोर बाबा की भाव विभोर दोनों के आजन्द की सीमा ने चलब सीमा पर आजन्द है वो जूम जूम के काच काच के खिला रही है और बाबा जूम जूम के वाव बच्ची वाव बच्ची वाव बच्ची वाव चलता वा खा रहा है दोनों की आजन्द की च जोही सीन था जैसे गिल्मी ने अपने जूते जिर्शी राण को फिलाए जैसे जोही सीन वर जो रहा था स्री कृष्णी ने विदूर के धर बैठ कर जुमीन पर साग दो कि खाया एसे लिए वो जूम जूम के स्वाद ले ले तके पपिता खा रहे थे पूरा पपिता पिनुष को गया लास्ट में तोड़ा सा बच्छा माता ने कहां बाबा ये तोड़ा सा मुझे भी खिला ले लास्ट बच्छा ने बाबा ने कहां ने रचिये तो तुम बाबा के विए लाई हूना तुमें दूसरा तुछ तुछ खिला दे तुम पर ये अधिकार से विवस शर्विया बाबा को इतना सा पपीता बाबा ने जैसे ही माता के मुख में रखा अपको बिश्वास से ही होगा उस माता ने बड़ा खराब सा मुदरा और उसे पपीते को हाथ में वापस ले लिए मुझ से बाहर पपीता महा महा करवा था 28 करवा पपीता अपको माता बिलक बिलक के रोने लगी ये ने हातों से चाहओ गया बिलक कर गया इतना करवा पपीता बाबाब मुश्पुराते में खा गे अपकी जेहरे देक सिक्र ने नहीं लएं ऐसे खाले, यह मेरे हाथों से क्या हो जा मैंने प्रेस क्यों नी किया परे, उसे बड़ी शर्मिंद की फील हो रही थी कि उन्हेंने क्या कर दिया, ऐसे पूर पूर के बच्चों की तरह रोने लगी बाबा के सारे, बाबा ने उसको बड़ी साथ बना लिदी, उसके आशों प और बड़े प्यार से घृष्षी देते वरे बाबा ने कहा, बच्ची, पपिता किसमे खाया है, पपिता कौन खा रहा था, किसमें पपिता खाया है, फिर बाबा ने बड़े काम की बात गही, कि बच्ची, बाबा तो तुमारी मिश्री से भी नीची भावनाओं का, स्वाद ले ले करके इजोई कर रहा था, आनन्वित हो रहा था, तो माई बागनाई तो मिश्रिस से भी मीठी थी दची, बाबा तो नहीं स्वादे रहा था, कितना भुका है को पे दिन बागनाई था, आ गए ना स्वाद की आत्मे, बेवली दिक आतम ऐसे ही आयते, जब मनो आज से मेरी ओर से मेरा भुद्वान भुका नहीं सोएगा, मेरी भावनाई उसको अरपित होंगी हर दिन, सम्मान सहित मेरी बावनाई कोंचे उसे, मेरी ओर से मेरा भगवान भुका नहीं सोएगा, अब बावनाई हो तो ऐसी जैसी शिव भक्त की है, तो बच्चा भी नहीं बाबा का, उसे ज्यान भी नहीं, लेकिन शिव भक्त है, लेकिन ऐसा भक्त है, जब जन भी जिता है, तो शिव को अरपित करके जिता है, हम तो जन 6-7 बार, 10 बार पीटे ना दिने, इतना बागव तुम है तो मैं है कभी शुक्रिया माने मेरे उसका हुआ करके उसका शुक्रिया करते हैं अपनी भावना से स्कतर वांगरिया शुक्रिया को एक इस सुनवाई करता है उमर बहुत हो गई गर में कोई बच्चा नहीं एक भोले नाथ एक शिव एक बच्चा मुझे लिचाए इस सुनवाई हुए उस वक्त की जो अप्तलबना भी नहीं कर सकते उसके घर में उस भोले नाथ में एक ऐसी आतमा को भेजा रा जब वो आतमा चलती थी तो हजारों कदम उत जाते थी जब मुस्ख उराती थी तो हजारों की उधासी ऺह लेती थी जहाँ वो खड़ी हो जाती थी खुश्यों की बाहर आ जाती थी जो ब्रहमल परिवां की जान थी जो शिव की प्रान की शान की एसी हमारी दादी प्रकाश मरी आत्मा उष्शिव भर्ट के घंवी जाके ज़नी वो अश्च रत्मों में अकेली नहीं ज़नी अपने प्रकाश को साथ लेकर ज़नी दादी के जनल से पहले बाबा ने ये मैसिज दिया था कि वो प्रोन से घंवी जा रही है वो तू जा रही है क्या रिजन है उसके पीछे अलाकि बेद नहीं कोला की कहा है पर अंतु इतना मैसिज दे दिया था बाबा दे जिसके दृष्टी के लिए घंटों इंदजार करते थे जो चलती प्रती परिष्टा की पविक्रता की देवी थी जो मक्ता नहीं थे ऐसी हमाने जा दे अब भागना हो तो दादी ज्यानी की जैसी दादी ज्यानशी को दॉठे में बिल दिया कही साल पहले कि रिटिकल परिणीशन ये कभी olm कुछ भी हो सकता नहीं प्रकाश मढ़ी दादी ने सभी जोन हमाने जोला दिया हम्ला बादे कि दादी की हालत भोट कभी भी कुछ भी हो सकता है सवी जो निचा आज आजाँ अंदाबाद में आजओ एसी समुनिशन में जप डॉक्तर कह रहा है कि दादी जानथी वह कि ने तबहली को जिए भाझ की बोग लिया सकता है उस्पितल में दिया नहां कि ती बोग का रही हो सकता है उस बहने का हाँ दाली हो जाएगा तो कहा कि जाओ कुछ अच्छा सा बाबा के लिए बना कर ला दाली के आज तक ये मानियता है मेरो की सुकी घंच चलेगा पर मेरे बाबा को ब्रोग बढ़िया से बढ़िया बना चाहिए लगना चाहिए वो पहां कुछ बड़ी असा बना के लाना हो सके के पूलों का हार की लेया है थोड़ी देर में बहुता खाई सच के आ दिया रादी जान की जमीन पर रैठी पिल्कुट प्रेख्टे गल लाज़े है आदा धंटा जब दोक्टर के लिए कि कभ अधंटा भूब लगाया और सत वर्ष आयूं का बर्दान पाया आज उत्त बादी जानी की एक सो तेरे साल की होने वाली है जन्वरी में अगले में हमारे सामने हैं बिल्कुल स्वस्त एक ऐसी महीरा पूरे विश्वने में जो मोस इस्टे बनाएंट पो रखती है पूरे विश्वने यही कोई है जिसके माईड की रिस्तर चुछी है वो केवल दादी जानी है जो हमारी है आपकी है पूरे विश्वने एक मात्रे सी महीरा जो सो साल की जादा उमर की होने के बाद भी इंटरनेशनल संस्था का सुचारो रूप से संचालन कर रही है वो महीरा हमारी दादी है आपकी दादी है इसका नामे जानी दादी है इतनी ग्रेश इतनी महान इतनी पवित्रा आत्मा है उनकी भोग इस तखा स्वीकार हुआ कि या तो तभी जा रही थी या भी कितनी होगी उनके साथ पे सब धीरे धीरे चले रहें यहीं वो अभी तक विराश मुद्धी और हम कहते हैं कि वो जब तक संगम रहें दादी जी हमारी स्वेस्थ रहें अब सबसे बात कहना चाहूंगी जो बाबा की मुझे सुनते हैं नियम धारगां में चलते हैं चोबिस घंटे में एक बार अपने गहने बाबा को भोग जरूर लगाएं अब की नो टाई नहीं लगा सकते नो प्रोड्लम लेकिन एक टाई शद्धा से भगवान को भोग उफर करें आए और फिर परिणाम देते क्या होता है लेकिन परिवार के लिए बनारी हूं पती के लिए बनारी हूं बच्छों के लिए नहीं नहीं के भोग भगवान के लिए और उसके परिवार के लिए बनारी हूं बच्छों के लिए परशाद बनाएं ना किसे बार्ख करेंगे शान्ती ले रहेकर योगित होकर बाबा को साथ लेकर में परंपवी प्रात्मा हूं में परंपवी प्रात्मा हूं ये स्वामान का भ्यास करके उए बोजर बनाएं बड़ी श्रब्दार से बाबा को भूंग लाएगे एक ताइम जरूर आपके घर में संस्कारी बच्छे बनेगे चित शान्त होंगे आपस में प्रीम बनीका घर में बट्वत होंगी बंदारे भरपूर होंगे काल तंडक सब भूर होंगे और ये बाबा का प्रोमिस है जिस घर में बाबा ने भूंग स्विकार किया वो रोज पूरे 84 सी जनाब उसको खिलाने की ब्यूटी जिम्मेदारी उपर बाले की दियोगी बिनाश्काल में दुनिया भूंगी मरे तो मरे ओ भाइबके ब्रामन सुलो मेरी बात बिनाश्काल में दुनिया भूंगी मरे तो मरे लेकिन जिस घर से बगवान में भूंग स्विकार किया है फिर जो जो बात कम भी चाहे वो आताश्क गिराई चाहे भर्ती पाड़के दे आपके हाथ में दाल रोटी अन्पिर स्वांस तक होगी लेकिन भूग वोही लगा सकता अपने गर में जिसकी कीचन में नौन वेज ना बनता हो अगर आख की रसोई में नौन वेज बनता है तो आपका भूग बाबास निकार नहीं गरेगा पिराद रोटी इसका भूग अगरा सकते जाई भूग वोही लूग दूद दिना उड़ाद रोसों ये लेजाना की में जिसकी